Hello everyone, welcome to the channel Lifeline Education by Vibha Sharma. आज हम geography पढ़ने वाले हैं और मोस्ट ही मोस्ट महत्वपूर्ण शब्द हैं जिनके साथ आप लॉन्ग क्वेश्चन आंसर अपने बहुत ईजीली तरीके से ओनली फाइव मिनट्स में इनको स्टडी करने के बाद लॉन्ग क्वेश्चन अपना तैयार कर सकते हैं अपकमिंग एग्जाम के लिए। तो अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर ऐसे ही कोई और महत्वपूर्ण शब्द हैं तो आप हमें लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला शब्द है पर्यावरण प्रदूषण का क्या अर्थ है। आंसर आपका पर्यावरण के घटकों जैसे जल, वायु तथा भूमि के भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में होने वाला अवांछनीय यानी कि जो हमारी इच्छा के विरुद्ध है, जो हमारे लिए हानिकारक है, ऐसा परिवर्तन ही पर्यावरण प्रदूषण है, ठीक है ना। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो हमारे लिए हानिकारक चीज़ें होती हैं, यदि वो जल, वायु तथा भूमि में मिक्स हो जाती हैं तो वो प्रदूषण हो जाता है। सेकंड शब्द है पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है। अगर आप इस शब्द का अर्थ समझ लेते हैं तो आप लॉन्ग क्वेश्चन उसके साथ समझ सकते हैं इजीली। जैव मंडल में रहते हुए सभी जीव तथा पौधे एक दूसरे के साथ विभिन्न क्रियाएँ करते हैं और एक तंत्र बनाते हैं जिसे पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। यानी कि एक ऐसा आवास बनाते हैं, ऐसी व्यवस्था बनाते हैं जो कि एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं, इसीलिए उसको पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, यानी कि आपका शब्द है हमारे पास बंदरगाह और पत्तन क्या होते हैं। समुद्र का वह तट या नगर जहां रुकते ठहरते हैं क्या जहाज, जिसे हम शिप कहते हैं, पानी के जहाज कहते हैं। बंदरगाह प्राकृतिक होते हैं, यानी कि जो ईश्वर ने, प्रकृति ने स्वयं बनाए हैं, जो भी जो कि आकार में बड़े होते हैं, इसमें जल की गहराई ज़्यादा होती है, जबकि पत्तन भी वही कार्य करते हैं लेकिन निर्माण मनुष्य द्वारा किया जाता है, ये प्राकृतिक नहीं होते और छोटे भी होते हैं। नेक्स्ट है आपका परिवहन का क्या अर्थ है, इसके संसाधन बताइए। तो परिवहन का अर्थ समझ लेते हैं, चारों ओर आने जाने की क्रिया परिवहन होती है, जैसे हम आना जाना करते हैं, और वैसे ही साधन यानी कि आने जाने में प्रयोग किए जाने वाले सभी साधन या वस्तुएं परिवहन संसाधन कहलाती हैं। जैसे आप एग्जाम्पल ले सकते हो, कार, मोटर, बस, जहाज एटसेट्रा, है ना। नेक्स्ट वर्ड है हमारा खनिज पदार्थ किसे कहते हैं। बहुत क्वेश्चन आता है, लॉन्ग आते हैं और वर्ड का आंसर आपको पता नहीं होता, इसलिए हम जो है लॉन्ग क्वेश्चन तैयार नहीं कर पाते। वे सभी पदार्थ जो ईश्वर द्वारा बनाए गए हैं और मानव उन्हें अपने प्रयोग के लिए खान तथा भूमि की खुदाई करके ही प्राप्त करता है, वही पदार्थ खनिज पदार्थ कहलाते हैं। जैसे कि आपका लोहा है, स्टील है और आपकी कोयला है, ये सारे पदार्थ जो होते हैं वो खनिज पदार्थ होते हैं जो हमें खुदाई से प्राप्त होते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है हमारा नव्यकरणीय संसाधन का क्या अर्थ है? नव्यकरणीय संसाधन तो थोड़ा कठिन लग रहा होगा आपको, आप समझिए, और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये शब्द है। ऐसे संसाधन जो एक बार प्रयोग करने के बाद दोबारा फिर से प्रयोग किए जा सकते हों, यानी उनसे कोई ऐसी चीज़ या ऐसी वस्तु बनाई जाए जिसे हम दोबारा प्रयोग कर सकते हैं, नव्यकरणीय संसाधन कहलाते हैं। ठीक है, तो आप देखिएगा अपने आसपास ऐसे कौन से साधन हैं जो हम दोबारा प्रयोग करते हैं। किसी भी क्षेत्र में संसाधन का क्या अर्थ है, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। और संसाधन का अर्थ अगर आपने समझ लिया तो आप किसी भी क्षेत्र में इससे रिलेटेड कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन इजीली तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, संसाधन का मतलब हुआ कोई भी वस्तु जो मनुष्य की कठिनाइयों को दूर करके उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति करने में उपयोगी सिद्ध हो, वही संसाधन कहलाती हैं। कोई भी वस्तु हो सकती है ऐसी, है ना, लेकिन उसका मनुष्य की आवश्यकताओं को संतुष्ट करती हो और उपयोगी हो। हम्म। नेक्स्ट वर्ड है हमारा अधिवास। अधिवास का क्या अर्थ है? तो देखिए, गांव या शहर में मनुष्य के निवास करने के लिए बने हुए घर अथवा मकानों के समूह को यानी ग्रुप को अधिवास कहते हैं। तो आपको ये पता हो जाना चाहिए अभी तक कि नगर यानी कि शहर में और गांव यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो भी रहने योग्य जो घर और मकान होते हैं वही अधिवास कहलाते हैं, यानी जहाँ मनुष्य रहता है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा जनसंख्या घनत्व क्या होता है? तो देखिए, किसी भी देश के अंदर एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में निवास करने वाले लोग या जनसंख्या की सघनता यानी कि घनत्वता, यानी कि कितने लोग रहते हैं एक किलो वर्ग मीटर में, ऐसे ही स्थिति को जनसंख्या घनत्व कहते हैं या जनसंख्या घनत्व कहलाती है। तो यहाँ इसका मतलब है एक किलो वर्ग किलोमीटर, एक वर्ग किलोमीटर के अंदर जो जनसंख्या होती है उसी से हम इसको मापते हैं, किसी भी देश की हो सकती है ये। नेक्स्ट वर्ड है हमारा जैव मंडल किसे कहते हैं? पृथ्वी के चारों ओर शैल, मिट्टी, जल तथा वायु की पतली परत का एक आवरण है जिसमें सभी जीव जंतु तथा मनुष्य निवास करते हैं। यही जैव मंडल है, यानी एक ऐसा, एक ऐसी परत प्रकृति की जहाँ पे सभी जीव निवास करते हों, जो मतलब जानदार चीजें होती हैं, जिन जो प्राणी होते हैं, ऐसे ही मंडल को जैव मंडल कहते हैं। Thanks for watching this video.